क्या आपको पता है दोस्तों कि दुनिया का सबसे पहला सेलफी 1839 में रोबोर्ट करने लियस नाम के एक ब्यक्तिने ली थी उस समय उन्हें सेलफी लेने में तीन मिनट लगा था क्या आपको पता है दोस्तों कि आपका सरीर सुबह तीन मज़े से लेकर सुबह चार बज़े तक सबसे कमजोर होता है यही वो समय है जब अधिकांस लोग अपने निंद में मर जाते है क्या आपको पता है दुस्तो की एक चीनी स्टुडेंट को एकजाम में चीट करने के लिए 7 साल की जेल हो सकती है क्या आपको पता है दुस्तो की एक चोकलेट कमपनी के द्वारा MS धोनी की चोकलेट स्टेची बनाई गई 386 केजी चोकलेट से बना इस स्टेच्यू का लंबाई 5 फिट 9 इंच है इसे बनाने में 1-1 कावन घंटे लगे क्याव को पता है दोस्तों की चंद्रमा के बिना प्रिथवी पर एक दिन लगवग 6-12 घंटा तक की हो सकती है और एक साल में 1000 से अधिक दिन हो सकता है ऐसा इसलिए क्योंकि समय के साथ प्रिथवी का घंटा धीमा हो जाएगा चंद्रमा के बिना हमारे प्रिथवी पर पलक जबकते ही दिन गुजर जाएगा क्या आपको पता है दोस्तों की अलास्का के बेरों में सूरज 10 में को उगता है और 18 नवेंबर तक अस्त नहीं होता और 23 जनवरी को सूरज फिर से उगता है इसका कारण और्थ को अपने और्बिट के ओर टिल्ट होना है यानि की प्रिथवी के अपने और्बिट पर जुकाब के कारण होता है क्या आपको पता है दोस्तों की जब आप हाह कहते हैं तो आपका मुः गर्म हावा निकालता है लेकिन जब आप हुँ कहते हैं तो आपका वही मुः ठंडा हावा निकालता है क्या वको पता है दोस्तों कि लंडन में 10 साल के भारतिय लड़के ने मेंसा के IQ टेस्ट में 162 अंक हासिल किये और अब अधिकारिक रूप से आइंस्टीन और स्टेफेन होकिन को हरा दिया वो भविश्य में पृतिविका सबसे स्मार्टेस्ट मेन हो सकता है क्या वको पता है दोस्तों कि 7600 मीटर की उचाई पर हर्ट एयर बैलून में आयोजित बेयर ग्रिल्स ने सबसे अधिक ओपेन एयर फॉर्मल डिनर पार्टी का विश्वर रेकर्ड बनाया क्या वको पता है दोस्तों कि 7 वोल्ट ने पिछले तीन ओलम्पिक में 9 स्वर्ण पद जीते हैं वो भी शिर्फ और शिर्फ दो मिनाट दोरने से और एसे ही उसेन वोल्ट ने अपने ओलम्पिक में कूल 1-15 से कम समय तक दोर लगाई और आधुनिक 19 मिलियन डॉलर कमाए जो कि उनके दोरा चले गए प्रतेक सेकेंड के लिए 1 मिलियन डॉलर से अधिक है लेकिन उन्होंने 9-15 सेकेंड के लिए उन्होंने खुद को 20 बर्स से ज्यादा बर्सों तक प्रसिक्षित किया क्या को पता है दोस्तों कि यह एक आम गलत धारना है कि किसी को गुमसुदा बेक्ति के रिपोर्ट दर्ज करने के लिए 24 घंटे इंतजार करना चाहिए कानून प्रवर्तन एजन्सिया अक्सर इस बात पर जोर देती है कि मामले को जल से जल रिपोर्ट किया जाना चाहिए क्या आपको पता है दोस्तों कि जापान में बर्तमान में देश के भितर 5 मिलियन से अधिक ओपरेटिंग भेंडिंग मेशीन है इसलिए वहाँ पर प्रती 23 बेक्ती बरावर एक वेंडिंग मेशीन है जिससे यह पूरी दुनिया में प्रती बेक्ती सबसे अधिक वेंडिंग मेशीनों वाला देश है क्या उको पता है दोस्तों कि मेक्शिको में विश्व का सबसे बड़ा पिरामीड चेलूला का महान पिरामीड पिरामीड अफ चेलूला इस्थित है दुनिया में अब तक का सबसे बड़ा असमारक भी है क्या उको पता है दोस्तों कि दुनिया का सबसे बड़ा तोप जेई बाना तोप है यह आज भी जेईपूर के जेईगर्ण किले में सुरक्षित रखा गया है पहली बार जब इसे टेस्ट फाइरिंग के लिए चलाया गया तो इसका गोली 35 किलोमीटर दूर जेईपूर के चाबस नाम के कस्वे में गिरा था और जहां यह गिरा वहां एक तलाब बन गया और आज भी वह तलाब मौजूद है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो और लोगों तक इसको शेयर करके फैला दीजिए अगर आप अभी तक हमें इस्टाकर और फोलो नहीं किये हैं तो दिस्क्रिस्ट नहीं दियेगे लिंक्स पर जाकर फोलो कर लिजिए थांक्स पर वाचिंग